Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम Class 9th के बिहाई बुक से No Men are foreign poem का डिटेल एक्सप्लेनेशन देखेंगे, जो कि जेम्स फाल्कनर किरकप द्वारा लिखा गया है। पोएम को स्टार्ट करने से पहले हम जेम्स किरकप के बारे में जान लेते हैं। इनका जन्म 23 अप्रैल 1918 को हुआ और इनकी मृत्यु 10 मई 2009 में हो गया। वो एक बहुत बेहतरीन English पोएट, ट्रांसलेटर और राइटर भी थे। उन्होंने 30 से ज्यादा किताबें लिखी जिसमें ऑटोबायोग्राफी भी था, नॉवेल्स भी था और बहुत सारे प्लेज भी थे। किरकप का जन्म होने के बाद उनको साउथ शील्ड में लेके आया गया और उनको साउथ शील्ड सेकेंडरी स्कूल में Education प्रदान कराया गया और जब वो बड़े हुए तो दरहम यूनिवर्सिटी में उनका दाखिला कराया गया। उनकी जो पहली पोएट्री की किताब थी उसका नाम था the drowned sailor at the downs, जो कि 1947 में पब्लिश हुई। वो पहले ऐसे पोएट थे जो कि यूनाइटेड किंगडम के यूनिवर्सिटी में रह के ये सारी उपलब्धियां प्राप्त की थी। इस पोएम का सेंट्रल आइडिया देखेंगे कि आखिर में इस पोएम में किरकप ने क्या बताने का प्रयास किया है। ये जो poem No Men are foreign है, इसमें पोएट जो है वो कहते हैं कि हमें लोगों के मध्य किसी प्रकार का डिफरेंस नहीं मानना चाहिए। वो कहते हैं कि भले उनका अपीयरेंस कैसा भी हो, उनका रिलीजन कोई भी हो, उनका एरिया कोई भी हो, हमें उन सभी लोगों को अलग बिल्कुल नहीं मानना चाहिए। उनका ये मानना है कि जो लोग इस पृथ्वी पे रहते हैं वो सभी एक दूसरे के भाई हैं। उनका मानना ये है कि सबने जन्म लिया है, सॉरी ये बी ओ एम लिखा है, ये बी ओ आर एन है। सभी ने जन्म लिया है, सब कपड़ा पहनते हैं, खाना खाते हैं और एक दिन मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं और उसी पृथ्वी के नीचे बरीड हो जाते हैं। हम सभी जो अलग-अलग देश में रहते हैं, सबका बॉडी पार्ट्स एक ही जैसा है, लेकिन हमारे अंदर एक बहुत बड़ी कमी है। वो कमी नफरत की है, रंजिशों की है, जिसके वजह से हम एक दूसरे से आपसी मतभेद कर लेते हैं और उसके बाद एक दूसरे से लड़ बैठते हैं और फाइनली जब ऐसा कंडीशन होता है तो युद्ध का आगाज होता है और युद्ध के आगाज होने के बाद ये पृथ्वी समाप्त होने लगती है। कुल मिला के इस पोएम में कवि एक ही चीज बताने का प्रयास किया है कि हम सभी जन्म लिए हैं, एक ही खाना खाते, एक ही जैसा कपड़ा पहनते हैं। मुख्यतः इस कविता में पोएट ने क्लोथ्स के बारे में एक चीज को रिलेट किया है, वो है हमारा स्किन। हमारा स्किन एक जैसा होता है, भले उसका रंग अलग-अलग होता है, लेकिन उस कपड़े के अंदर, इस स्किन के अंदर एक ही जैसा ब्लड फ्लो करता है। इस चीज के बारे में उन्होंने बताया कि जब स्किन का कलर अलग है और खून अगर अंदर एक ही जैसा फ्लो कर रहा है रेड कलर में, तो फिर किस बात का डिस्प्यूट? किसी प्रकार का कोई डिस्प्यूट नहीं होना चाहिए, किसी प्रकार का कोई हेटिंग नहीं होना चाहिए, किसी प्रकार की कोई फाइटिंग नहीं होना चाहिए। वसुधैव कुटुंबकम वाला कंडीशन होना चाहिए, that is this whole world is our family. इसलिए उन्होंने कहा है कि कोई व्यक्ति विदेशी नहीं है। ये जो poem No Men are foreign है, ये पूरा इंसान के बारे में बताया गया है कि हम लोग एक ही लैंड पे रहते हैं और हम सभी भाई हैं। वो कहते हैं कि जैसे उदाहरण के रूप में आप देख सकते हैं कि जैसे हम लोग भारत में रहते हैं और जो अंग्रेज यूएसए से आते हैं, इंग्लैंड से आते हैं, जिस प्रकार से हम सभी को सन, एयर, वाटर की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार से उन सभी की भी आवश्यकता होती है। जैसे हम सभी को अपने बॉडी को कवर करने के लिए क्लोथ्स की आवश्यकता पड़ती है, उसी प्रकार से उन्हें भी पड़ती है। एक ही जमीन पे हम सभी चलते हैं। कभी बताना चाहते हैं कि जब हम हार्वेस्टिंग कराते हैं, वो लोग भी हार्वेस्टिंग कराते हैं। जो हम खाते हैं वो लोग भी वही चीज खाते हैं। और अंततोगत्वा जब हमारी मृत्यु होती है तो उसी जमीन के अंदर हमें दफना दिया जाता है जिस जमीन पे हम रहते हैं। तो फिर जब प्रक्रिया सेम है तब क्यों हम दूसरों को या फिर दूसरे देश में रहने वाले व्यक्तियों को विदेशी कहें? हम सभी जो कार्य करते हैं एक ही तरह का कार्य करते हैं। रात में सोना, दिन में जगना। जैसे हम सभी चाहते हैं कि हमसे कोई प्यार करे, उन लोग के अंदर भी ये होता है कि उनसे भी सब प्यार करें। लेकिन मुख्य मुद्दा इस पोएम में यही है कि हम जो ह्यूमन बींग्स हैं, हमारे अंदर यही खामियां हैं कि हम दूसरे को हेट करते हैं, दूसरों से नफरत करते हैं। और अगर ये नफरत जब बढ़ जाता है तो एक दूसरे से हम लड़ाई कर बैठते हैं और वो लड़ाई बड़े से युद्ध का आकार ले लेता है। और उस समय हम ये भी ध्यान नहीं देते कि जिस पृथ्वी पे हम रहते हैं वो अपना ही पृथ्वी है, हम उसे बर्बाद कर रहे हैं। वो हम ही हैं जो एटमॉस्फेयर में एयर है उसे पॉल्यूट करते हैं। हमें ये पता है कि हम लोग बिना एयर के, बिना ऑक्सीजन के जीवित नहीं रह सकते, लेकिन हम ही ऐसे लोग हैं जो अलग-अलग प्रकार के युद्ध किया करते हैं, उसमें अलग-अलग प्रकार के केमिकल वेपन यूज किया करते हैं, जिससे कि पूरा हमारा वातावरण डिस्ट्रॉयड हो जाता है। कवि इस कविता के माध्यम से बताना चाहते हैं कि किस तरीके से हम पूरे विश्व के लोगों को ये बता दिया गया है कि एक बाउंड्री लाइन है, उस लाइन के उस पार विदेशी रहते हैं, उस लाइन के इस पार हमारे देशवासी रहते हैं। तो ये कुल मिला के ये सत्ताधीशों का किया धरा होता है जिन्होंने ये बाउंड्री लाइन बनाया। इमेजिन करिए कि अगर कोई बाउंड्री लाइन नहीं हो, कोई बाउंडेशन ना हो, तो ये दुनिया कितनी हसीन होगी। ना कोई कास्ट हो, ना कोई रिलीजन हो, सब कोई एक जैसा ही रहे, कितना बेहतरीन होगा। उस समय ना हम किसी को विदेशी कहेंगे, ना किसी से किसी प्रकार का कोई दुश्मनी रहेगा, ना किसी प्रकार का किसी से कोई रंजिश रहेगा। हम सब मिलके एक परिवार की तरह रहेंगे। ये सारी बातों को मद्देनजर रखते हुए जो जेम्स किर्कप हैं, उन्होंने बताया है कि No men are foreign, कोई भी व्यक्ति विदेशी नहीं है। और यहाँ पे आपका ये पोयम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.